हे गाइस, gamca medical के रिगार्डिंग बात करेंगे color vision के बारे में। बहुत सारे लोग gamca medical कराते हैं लेकिन उनका color vision का इशू आता है, जिसके कारण से उनका gamca medical अनफिट हो जाता है। या आंखों की और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। इस वीडियो के अंदर में color vision से रिलेटेड और आंखों की और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है उसके रिलेटेड बात करेंगे। gamca medical का एक्चुअल गाइडलाइन क्या कहता है, आपको आगे क्या स्टेप्स लेना चाहिए। इस वीडियो को ध्यान से रखिए, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, नहीं तो समझ नहीं आएगी दोस्तों। आइए शुरू करते हैं। गाइस, color vision के बारे में बात करूं उससे पहले मैं थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, आंखों की जो विजिबिलिटी है सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन आपकी होनी चाहिए विथ ग्लासेस और विदाउट ग्लासेस। इसका क्या सेंस है? आंखों की जो रोशनी है सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन चाहिए। आपको चश्मा लगा करके पावर वाला जो ग्लास जो ये है इसको लगाने के बाद या नहीं लगाते हैं बिना ग्लास का, इतनी विजिबिलिटी होनी चाहिए। अगर चश्मा लगाने के बाद भी अगर आपकी आंखों की रोशनी सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन नहीं है तो प्रॉब्लम है, ठीक है। लेकिन अगर पावर ग्लास लगाने के बाद आपकी सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई नाइन आप देख पाते हो, इट मीन्स कि आप gamca medical पास कर जाएंगे, आंखों से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। इसकी gamca medical के गाइडलाइंस में ये साफ साफ लिखा हुआ है। मैंने इस पर दो तीन वीडियो पहले भी बना रखा है, मेरे प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, कंप्लीट जानकारी दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं color vision के बारे में। देखो, gamca medical का गाइडलाइंस बिल्कुल साफ-साफ कहता है कि color vision नॉर्मल होना चाहिए। किसी भी आदमी का अगर color vision नॉर्मल नहीं है तो gamca medical में आंखों की इश्यू हो जाएगा और उसका gamca medical पेंडिंग चला जाएगा और हो सकता है अनफिट भी हो जाए और लोगों का हो भी जाता है, जो बहुत सारे लोग सफ़र कर रहे हैं। लेकिन एक्चुअल इसका सोल्यूशंस क्या है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आगे फंस जाती है कि अब करें क्या। चलो आंखों की प्रॉब्लम तो है, आपका color vision का भी प्रॉब्लम है, लेकिन अब आगे क्या करें? तो गाइस, इसमें कुछ नहीं करना है, आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको इतना ही करना है कि आई स्पेशलिस्ट से, किसी भी आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर से आपको दिखाना है। स्पेशलिस्ट डॉक्टर जब तक नहीं देखता है उसको, तब तक उसको सही तरीके से ट्रीटमेंट नहीं होगा। और जब भी आप जितने बार भी आप जाएंगे gamca medical में, उतने बार gamca medical आपको अनफिट मारेगा। और एक बार अनफिट हो जाने के बाद, जैसा कि मालूम है, तीन महीने, नाइन्टी डेज़ तक, तीन महीने तक तो आप gamca medical करा ही नहीं सकते हैं। और तीन महीने के बाद भी ब्लॉक बताता है। बहुत सारे लोग जो है, जो gamca medical का अपॉइंटमेंट लेटर जो है निकालते हैं तो उसमें ब्लॉक निकलता ही नहीं है, आपका अपॉइंटमेंट मिलेगा ही नहीं डॉक्टर से gamca medical कराने के लिए, ब्लॉक बताता है। आप ऑलरेडी तीन महीना क्रॉस कर चुके हो लेकिन ब्लॉक बताता है। तो ऐसे में फंस जाता है आदमी, कभी छः महीने लग जाते हैं, कभी एक एक साल तक ब्लॉक ही रहता है। तो हम करें क्या? आपको ट्रीटमेंट ही कराना पड़ेगा, दूसरा कोई सोल्यूशंस नहीं है, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है मेरे भाई। शॉर्टकट में करेंगे तो आपका पैसा तो जाएगा ही और टाइम भी ख़राब होगा, कोई फ़ायदा नहीं है।
तो शॉर्टकट इसमें नहीं है। आपका आंखों की जो विजिबिलिटी है सिक्स बाई सिक्स चाहिए और जो color vision है बिल्कुल नॉर्मल चाहिए, यानी कि जो कलर जो आप देख पा रहे हो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से होना चाहिए। आंखों की जो विजिबिलिटी है अगर इसमें कोई दिक्कत आ रही है तो ये चल जाता है, इंसान चश्मा लगा लेता है, उसको मेंटेन हो जाता है। लेकिन जो color vision है ये बहुत डेंजर है, यहाँ पर आके फंस जाता है। ट्रीटमेंट करा सकते हैं, कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई सेटिंग्स नहीं है, इसके चक्कर में पड़ेंगे टाइम ख़राब होगा दोस्तों। ओके, आपको समझ नहीं आ रही है, gamca मेडिकल की वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, उसका रूल एंड रेगुलेशन पढ़िए, गाइडलाइंस पढ़िए, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। मैंने हर चीज़ को, एक एक स्टेप्स को आपको मैंने बता के रखा है, उस चीज़ को आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। उस वीडियो को आप नहीं तो वीडियो देख लीजिए, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। कुछ डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जा कर के आप उस वीडियो को देख लीजिए, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा आपका। तो गाइज, gamca मेडिकल से रिलेटेड जो आंखों की जो प्रॉब्लम है, जो color vision है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेरीज आ रहे थे, आई थिंक इसे मैंने क्लियर कर दिया है, कोई डाउट्स अब नहीं होना चाहिए। अगर पहली बार है तो इस चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर दबाइए ताकि सारे नोटिफिकेशन मेरे मिलते रहेंगे दोस्तों।